लेकिन इस बीच कुछ राजनीतिक प्रक्रियाएं इस वक्त प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं, तो उन प्रतिक्रियाओं को सबसे पहले आपके सामने रख देते हैं और सुन लीजिए कि क्या कुछ इन राजनेताओं का भी कहना है इन चुनावों को लेकर।
अपेक्षा है कि जिस तरह से हरियाणा में चुनाव निष्पक्ष नहीं हुआ और लोकतंत्र का गटा, गला घोटा गया, और झारखंड और महाराष्ट्र में न हो, ये हम अपेक्षा करते हैं।
देखिए, महाविकास आघाड़ी की तैयारी अब लगभग पूरी हो गई है। सीट शेयरिंग का फॉर्मूला भी लगभग तय हो गया है। हम पूरी तैयारी में हैं और जनता भी पूरी तैयारी में है। यह आखिरी सांसें गिन रही है सरकार, जुमलेबाज सरकार, झूठी सरकार, आंखों में धूल झोंकने वाली सरकार आखिरी सांसें गिन रही है, क्योंकि जनता ने इन्हें पहचान लिया है। साढ़े सात साल आपने कुछ नहीं किया और आखिरी महीने में आप 200 निर्णय लेते हो, कैबिनेट पे कैबिनेट, कैबिनेट पे कैबिनेट। यही उनकी असफलता का निर्देशक है। और ये महाराष्ट्र की जनता बहुत होशियार जनता है, उन्हें ये सब समझता है। हमें पूरा विश्वास है कि हम सत्ता बनाएंगे और महाराष्ट्र को वही उसके पुराने दिन नंबर वन में, जीडीपी में नंबर वन में, पर कैपिटा इनकम में नंबर वन में, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में नंबर वन में, सारी चीज़ों में जो नंबर वन था हमारे ज़माने में, जो इनके ज़माने में फिसल गया था, उसे फिर से वही पुराना समय जो है सुवर्ण काल हम वापस लेकर आएंगे।
आप महाराष्ट्र के साथ चुनाव कराना चाहते हैं, ठीक है, तो आपने हरियाणा का जब 3 नवंबर को था और महाराष्ट्र का 26 नवंबर को ड्यू डेट था, तो आपने इन दोनों का साथ क्यों नहीं कराया? तो कहीं ना कहीं जब आप हमारी बात अनसुनी करते हैं तो हमें ये लगता है कि आप राजनीति से प्रेरित होके या किसी दल विशेष से प्रेरित होकर के इस तरह की घोषणाएं करते हैं। फिर भी हम ये कहते हैं कि चुनाव आयोग का सम्मान करते हुए हम पूरी तरह से तैयार हैं और हमारी तैयारी को देखते हुए घबराहट में लिया गया ये फैसला है, क्योंकि लोग जानते हैं कि जब जो लोग 2100 देने की बात कर रहे थे, माँ बहनों को जब 2500 रुपए देने की बात हो गई तो उसको कैसे जल्दी से जल्दी रोका जाए और उसका सहारा चुनाव आयोग बन रहा है। तो हम समझते हैं कि हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं और हर स्थिति परिस्थिति का मुकाबला बढ़िया से करेंगे।
हमेशा election के लिए तैयार है, लेकिन कल इस, आज election का घोषणा होना है और इसकी जानकारी कल ही भाजपा नेताओं को हो जाती है। बहुत गंभीर विषय है। क्या भाजपा नेताओं के इशारे पर आयोग काम करता है? हिमंता बिस्वा शर्मा जी का एक बाइट है कल, उन्होंने बोलते बोलते ये बोल दिया कि कल तो चुनाव की घोषणा हो जाएगी। बड़ा अजीब लगता है, इस कदर किसी आयोग को कठपुतली बना के रखना गंभीर बात।
तो फिलहाल राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आपने सुनी कि किस तरह चुनाव आयोग के उस ऐलान का इंतजार इस वक्त तमाम राजनीतिक दलों की ओर से किया जा रहा है दोनों राज्यों के, और ये भी कहना है कि अब बस हमें इंतजार है कि जब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाए और उसके बाद ही ये तय हो पाएगा कि जनता का झुकाव किस ओर जाएगा और किन पार्टी की तरफ से किन उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतारा जाता है, किसे बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी, किसे नहीं, किसका पत्ता कटेगा और किसे शामिल किया जाएगा। तो ऐसे में कई अभी भी सवाल बने हुए हैं और उन सवालों के जवाब इन चुनाव के दौरान ही देखने और जानने को मिल पाएंगे।